हेलो, नमस्ति, सस्रिय काला नादा मैं आरजे प्रिया, आपको सौगत करती है आपके पसंद वीडिया चानल Nothing Much पे जहाँ पर हम बाते करते हैं कुछ उन मामलों के वारे में जो सुनने में तो बहुत छोटे लगते हैं मगर जिनका असर बहुत बड़ा होता है और ऐसा ही एक मुद्दा हमने इस बार उठाया है इस बार का जो टॉपिक है वो है फेमिनिजम और सूडो फेमिनिजम सुनने में तो बड़ा नॉर्मल है हर दूसरा बंदा फेमिनिस्ट चो कहता है खुद को मगर असल में feminism और feminist कौन होते हैं इद्वारे में हम तोड़ी सी बात करेंगे तो feminism को अगर आंग इंगलिश में उठा के पटक के आपके सामने रखते तो वो ये होता है Feminism is a term which means no sex should be treated with any injustice There should be equal treatment, मतलब बराबरी दे दो भाई और pseudo-feminism बो लोग होते हैं और pseudo-feminist बो लोग होते हैं जो खुद को feminist तो बोलते हैं अगर actually वो किसी एक साइट पे जो के वह होते हैं Just like decently a zometo वाजी लड़की क्या आपको याद है वो बाली So guys my zometo order was late and I was talking to the customer care executive and meanwhile the delivery person just did this he hit me, left me bleeding here and ran off I am at the hospital and this is my current situation and it seems like after the next day my bone is broken so we need to do a surgery for the same and I can't talk because the moment I start talking my eyes are starting watering and the nose starts bleeding so this is the update as of now जिसके घर पे कुई आगया था और से मार गया और बाद में मुद्दा उसी के उपर उल्टा पड़ गया नी भाई सब आप बताओ क्या ही पड़ी थी बंदी को क्यों ही कुछ को मारा अरे फेमस होना था तो अलग तरीके से हो जाती दी थी अब वो वाला किस्सा तो आपको याद ही होगा इट्स हर चोइस वाला अरे अरे नहा जी वाला रोडी स्पेशल जो वीडियो इतनी ज्यादा वाइरल हुई इतनी ज्यादा वाइरल हुई कि पता ही नहीं चला कि ये फेवर में थी या अगेंस्ट में जितने भी आपके ex-boyfriends हैं, उनको आपको पीटना पड़ा या मारना पड़ा चारों को, एक भी नहीं, चार सचार नहीं है, अम बहुत है चार वो हैं, जिनको मैंने मारा है तो किसने कुछ का था हाँ, कुछना, कुछना मतब होता है कि आप कुछ भी करदेते हो, और कुछ भी बूल दोगे जिसे लगा मारने के बाद मजाया था जिसे लगा मारने के बाद मजाया था हाँ पर मैंने फिर उस पो चाटा लगा दिया सुन मेरी वात इस हर चोईस नोपरी गिवस यु दा फॉकिन राइट अगर आपने गलती की है उस वीडियो में दिखाया गया था दो सिचुएशन एक परसन ने अपना पॉइंट ओफ यू रख दिया मगर दो लोगों को अलग तरीके से ट्रीट किया जाहे एक लड़की ने अगर एक लड़की को थपड मारा तो उन में से एक जज ने ये बोला मज़ा आया और डूसरी तरफ अगर एक लड़के ने एक लड़की को थपड मारा तो सारे जज़िस उसके अगेंस चले गए अरे भाई, शुट्वेशन सेम थी तो फरक क्यों करते हो इतने सारे हाथ से हो जाते हैं फिर भी कुछ को फेमिनिस्ट कहना पड़ता है हाई दया क्या ही होगा आजकर हब आपको संजीव सिंग बेदी का केस तो याद ही होगा संजीव सिंग बेदी जिनके साड़े चार साल सिर्फ एक ऐसे केस के कान खराब होगे जिसमें उनकी खलती भी नहीं थी एक फेक पोस्ट इसे एक बंदी ने अड़िट कर दिया और उसे शेयर कर दिया इसके कारब उस बंदे के साड़े चार साल खराब होगे रात को आठ बजी के आसपास मैं तिलगनागर मार्किट गया था किसी काम से मैं ट्राफिक के साथ फ्लो में था और चलते चलते शिखनल रेट हुआ और पता नहीं कहां से एक लडकी मेरा सामने आगई उसने पहले एक स्कूटी को रोका देर उसने मेरी बाइक के हेट के उपर हाद रहक के मैं उसको बोला कि मैं मुझे लेट जाना है आप अपना जहां पर आपको जाना आप चले जाओ क्योंकि लैपसेट फ्री था उस लटकी ने मेरी बात को इग्नोर कर दिया और मेरी बाइक के आगे से नहीं गई तो मुरे थोड़ा गुस्सा आया मैंने उसको बोला की तुझे जहान पर जाना तो अपना चली जा और मुरे जहाना मुरे जाने दे उस लटकी ने अपना फोन निकाला और फोटो कैप्चर कर ली ये देखे मुरे थोड़ा अजीब लागा और मैंन का ये क्या बतने मीजी है तो क्या ये गलत नहीं है? क्योंकि साड़े चार साल में उस बंदी नजाचा ने क्या कुछ फेस किया होगा? कई जौबे खोई होगी, कही बार जिल्लत सही होगी फेमिनिस्ट जो खुद को फेमिनिस्ट समझते हैं वो अपने आप में सूडो फेमिनिस्ट होते है क्योंकि नहीं लगता है कि वो अपने राइट्स के लिए स्टान कर रहे हैं कि मेट्रो के बाहर या कहीं भी टिकेट लाइन के बाहर जा फिर ऐसे कोई भी पुबलिक के रिया में जहां पे लाइन्स लगती हैं वहां पे लड़किया एक अलग लाइन लगा लेती हैं क्योंकि प्रवाइबिल्टी लड़कियों की 48% होती है मगर उस लाइन में उनका नंबर जल दी आ जाता है और लड़के जो क्यों पीछे खड़े होते होनी के साथ लगे होते हैं उनका नंबर लेट तो एक साइट से अगर आप फेमनिस्ट हो आप ये कहते हूँ कि आपको एक्वालिटी चाहिए तो आपको उस लाइन का हिस्सा बनना चाहिए ना कि अपने आपको उस प्रियोरिटी में रखना चाहिए हां लड़कियों को कई साल से दबाया गया है तब ही तो मेट्रो में रिजर्वेशन मिली है इस बात पर हमें बहुत ताने मिलते हैं हर रोज कोई ना कुछ ना कुछ कह ही देता है इनने कि वे एक टपा मिल रहा है मैट्रो में देखियो, इसाइ लड़के तो रहां से बैढ़ के जोती है हम यह खड़े हो के जौते और आATHER लड़के जो भी मैट्रो की फूरी सेट खड़े होते है वो सारे यही भोल रहे होती हें कि लड़क 동안宇लेरwaysBB मिली है कि मैट्रो में ब मान लो कि आपके सामने कोई बंदा या बंदी खड़ी हो वो कह दे कि उनके पैरों में दर्द है यह कोई भी ऐसी प्रॉब्लम है आपसे सीट मागे तो अगर आपको एक लंबा सफर करना है तो क्या आप सीट दो के और ऐसा ही हमारा समाज सोचता है हम युही सोचते हैं कि हम क खड़े रहो अपनी रिजर्वेशन को ना मागो क्योंकि आपस लायक हो कि आप एक्वैलिटी में स्टांड कर सको अपने सीट को किसी और को दे के उस लाइन में बराबरी में खड़े हो कि उस लाइन का हिस्सा बनके या फिर कहीं भी गर्ल्स फर्स्फला टाइटल ना लग इतने में मजबूर नहीं कि किसी और के सामने अगर हम बराबरी करना चाहते हैं तो ना कर पाई हम खुद के बलबूते पे उपर उठ सकते हैं शायद स्कूडो फेमिनिस्ट ना भनने की जरुत पड़े क्योंकि हम बराबरी समझते हैं हर जगा हक छीनना नहीं होता हक कमाना प कि थी ना और यहां बात लड़का लड़की की नहीं होती यहां बात होती है उस हिस्से की जहां पर बराबरी मांगते हैं मगर हम उस बराबरी को बराबर समझते नहीं है हम उस बराबरी का फरक नहीं समझते मगर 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 इन सारी बातों को भूल कि हम सुनते एक राहत नहीं मिलती यार तो सुनते हम एक अच्छा सा गाना और हमारे साथ कनेक्टेट रही है क्योंकि अच्छे लोग आपको कम ही मिलेंगे खास कर हमारे जैसे तो बहुत कम है स्टिल रान वी से पी का इस गाने को सुनते सुनते हम लेते हैं आपसे विदा मगर यह हमारी विदा है अलविदा नहीं को बढ़ना है वो बढ़ती है पहाड अकेले चरते है कुछ है जिनको-पाहनो के पल्ू岁 changer कंधे से कंधा मिला कर चल दो कि मसला है तो अ हल दो हक्की लडाई कहके पेफिदूल अकड़ोना ऑढाणी में सोचो एक तान नहोती चांद कलपना की कलपना ही नहोती मुकाबले में मेरी कुमने मुके बलना पेला होता सोच अगर जासी की रानी वीर नहीं सत्थी होती बहाने वना के पीजे हटना है आसान 21 जोस्ताम तन अभिमान मांगते नहीं छोरी का माते है समान